चार दिसंबर को दिल्ली में अंसीडी चुनाव होना है इसे लेकर सभी पार्टियां मैदान में उतर चुकी हैं चुनाव को लेकर हर तरफ शोर है ऐसे में दिल्ली पुलिस भी सजक है दिल्ली पुलिस के लगबग 16,000 जवान इस चुनाव में अपनी ड्यूटी निभाएंगे साथ ही 10,000 होम गार्ट और इसके अलावा CAPF की 108 कंपनी इस चुनावों में अपनी भागेदारी देंगी चार दिसंबर को दिल्ली में MCD के इलेक्शन हो रहे है जो साउथ और वेस्ट छेतर है उसमें साथ जिले आते हैं जिन में पुलिस ने पूरी तयारी की हुई है जो बूध हर बूध का अनलसिस किया गया है उसमें से जो critical बूध से उस पर deployment हमारी ज़्यादा रहेगी जितने भी पुलिस premises हैं वहाँ पर हमारी police presence है और जो strong room है उनकी security के लिए पुक्ता इंजाम किये गए है इसके साथ साथ जो confessing के दुरान हमारी deployment है रात को checking होती है या night patrolling होती है वो पूरी तरह से जारी है एक DCP सतर के अधिकारी रात को जिले में रहते हैं और वो patrolling और picket duty का supervision करते हैं और अभी तक सब कुछ campaign peaceful रहा है जो critical boots है खासकर जो sensitive area है या जहां पर कोई election के दुरान पहले कोई violence की history है उनने polling boots पर हमने special arrangement लगाए है और वहां पर extra deployment है और वहां पर जो area security plan है वो भी हमने strengthen की है इसके अलावा police इस बार जो drones हैं उनके मादम से भी निगरानी रखेगी कि कहां पर कोई ज्यादा gathering हो रही है या कोई इसी तरह की कोई line order की कोई problem है हर जिले को चार से पांच drone दिये जाएंगे और depending upon the requirement of the district वो उनकी deployment की जाएगी mcd चुनाव के चलते सभी पार्ट या मैदान में उतर चुकी हैं देखना ये होगा कि दिली के mcd चुनाव में कौन बाजी मारता है हुआ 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 है